Hello dear students, good morning to all. बेटा वीडियो शुरू करने से पहले एक थोड़ा सा बात है जिसको हम एडमिट करते हैं। कल एक छोटे से मिस्टेक हो गई थी, हमारी जो प्रीवियस वीडियो थी क्लास टेंथ के लिए ही बनाई थी, लेकिन एक्चुअली उसका जो सिलेबस था वो क्लास नाइन्थ का आ गया। लेकिन जो सिलेबस था, जो हमारा कंटेंट था और जो कोर्स स्ट्रक्चर था वो क्लास नाइन्थ का ही था, सिर्फ बोलने में थोड़ी दिक्कत आ गई थी, तो वो हुआ नाइन्थ क्लास के लिए। तो आज हम जो टेंथ का हमारा जो टर्म वन प्री बोर्ड में टर्म वन आने वाला है उसका कोर्स स्ट्रक्चर और सिलेबस है टर्म वन के लिए, वो आपके लिए हाजिर है। और आशा करता हूँ कि आप ध्यान से देखें, क्लास टेंथ के बच्चे जिनका अभी दो तीन दिन में बोर्ड का जो टर्म वन का एग्जाम होने वाला है उसका पूरा सिलेबस और जो कंटेंट आपकी बुक से है, ग्रामर से, जो चैप्टर आने वाले हैं, जो पोइट्री है, वो सेक्शन आपका ग्रामर का सेक्शन, वो पूरा मैं आपको बताऊंगा अभी। और आप उस हिसाब से आपको पता चल जाएगा आपको फोकस कहाँ रखना है, किन चैप्टर पे, किन कंटेंट पर, किन टॉपिक पे, उस हिसाब से आपको तैयारी करनी है, ठीक है। ये आपका वो स्ट्रक्चर आपका कितने पार्ट में कितने मार्क्स का आपका जो वेटेज है वो क्या का आएगा, ठीक है। ये आप ध्यान से देखें जरा। तो डियर स्टूडेंट्स, यह आपका टर्म वन का कोर्स स्ट्रक्चर फोर्टी मार्क्स, ठीक है। अब आपका क्या क्या आने वाला है, आपका सेक्शन है आपके तीन, तीन सेक्शन है आपके, और यह है वेटेज इन मार्क्स, यानी कि कौन सा सेक्शन कितने मार्क्स होगा। पहला सेक्शन आपका रीडिंग स्किल्स का, जो आपका टेन मार्क्स का होगा। दूसरा सेक्शन आपका राइटिंग एंड ग्रामर्स, ये आपका टेन मार्क्स का होगा। और लिटरेचर फ्रॉम टेक्स्ट बुक्स, अब लिटरेचर में आपका आता है दोनों आपके टेक्स्ट बुक्स हो गई हैं, दोनों टेक्स्ट बुक और आपका पोइट्री सेक्शन आपका, तो उसमें आपका आएगा ट्वेंटी मार्क्स का, यानी जो आपकी दोनों बुक्स हैं और पोइट्री है वो आपका ट्वेंटी मार्क्स का, राइटिंग ग्रामर आपका टेन मार्क्स का, और रीडिंग, रीडिंग में आपका आता है अनसीन पैसेज, जो मैंने आपको पहले ही बताया, तो आपका आएगा तो टोटल फोर्टी मार्क्स, यानी आपका जो थ्योरिकल होगा वो आपका फोर्टी मार्क्स का होगा और टेन नंबर होगा आपका इंटरनल असेसमेंट, जो आपका हर साल यानी इस साल अब पता चलेगा आपका जो इंटरनल असेसमेंट था ट्वेंटी मार्क्स का, अब ये फोर्टी मार्क्स का है, हाफ हाफ है, तो आपका टेन मार्क्स का होगा। टोटल ग्रांड टोटल आपका फिफ्टी मार्क्स का होगा, और जो थ्योरिकल पेपर होगा आपका रिटर्न का वो होगा फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। ये आपका रीडिंग में क्या क्या आएगा, राइटिंग में क्या होगा, लिटरेचर में क्या होगा, ये मैं आपको अभी बताता हूँ, ठीक है, ओके। तो स्टूडेंट्स करते हैं कंटिन्यू अपना टर्म वन का एग्जाम का जो सिलेबस है कंटिन्यू करते हैं इसको। तो जैसा मैंने बताया था आपको कि आपके तीन सेक्शन है। पहला सेक्शन आपका है रीडिंग सेक्शन। तो रीडिंग सेक्शन जो होगा पहला आपका सेक्शन है, इसमें आएंगे टू अनसीन पैसेज, तो आपका टेन मार्क्स का है रीडिंग सेक्शन, इसमें आपके टू अनसीन पैसेज आएंगे। पहला होगा डिस्कर्सिव पैसेज फाइव मार्क्स, दूसरा होगा case based factual passage five marks. दूसरे आपके रीडिंग सेक्शन में यानी कि अनसीन पैसेज जो अभी तक करते हैं नाइन्थ क्लास में, वैसे ही आपको सेम एकदम दो पैसेज मिलेंगे अनसीन पैसेज, और दोनों ही आपके ऑब्जेक्टिव टाइप यानी कि एमसीक्यू बेस्ड होंगे। उसमें आपको आंसर छांट करके जो आपको ऑप्शन मिलेंगे उसमें आपको दोनों पैसेज ये दस नंबर में से आपको वहीं से चॉइस करके आंसर टिक करने हैं, ठीक है। अब आता है आपका Section B writing skills, section B में आपका है राइटिंग स्किल्स, जिसमें आपका आएगा formal letters based on the given situation, यानी आपको सिचुएशन एक कंडीशन ऐसी दे दी जाएगी जिसमें आपको वो ऑप्शन उसके जो लेटर आप, आपको मैंने पहले बताया था सारा आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप। जो लेटर होगा आपको, लेटर में आपको फॉर्मेट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आपको शुरुआत कहाँ से करनी है, कहाँ खत्म करना है, कि इसको हम कहाँ किस किस सेक्शन में रखते हैं। तो आपको ये भी आपका ऑब्जेक्ट टाइप होगा लेटर आपका, तो उसको बोलते हैं formal letters based on the given situation. Writing skills में ये आपका बी सेक्शन है, इसमें भी कंटिन्यू करते हैं तो कंटिन्यू, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम करते हैं कंटिन्यू अपना सेक्शन बी लेटर्स, यानी कि राइटिंग स्किल्स में आपका लेटर्स हैं, फॉर्मल लेटर्स, इसमें आपके लेटर्स के टाइप्स हैं, वो होते हैं आपके लेटर टू एडिटर, जो आपका एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट है, आपको पता है अभी तक करते हैं आप, यानी संपादक को पत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर साल आता है ये, इस बार भी आएगा, चौबीस में अलग बात है, कुछ और भी आएगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्पज से लेटर टू एडिटर। इसी लेटर में आपका जो टाइप है दूसरी, लेटर टू कंप्लेंट ऑफिशियल, अभी बताता हूँ मैं, हालांकि अभी फिलहाल हम आपका जो कोर्स सिलेबस करा रहे हैं, लेकिन फिर बताता हूँ मैं आपको। दूसरा टाइप है इसमें आपका नेक्स्ट टाइप है लेटर टू कंप्लेंट, ये है बिजनेस, यानी कि ऑफिशियल और business. Letter to complaint official, यानी कि आप ऑफिस से संबंधित कोई शिकायत पत्र आपको, वो आपको अपने बॉस को करना है, उसको बोलते हैं आपका लेटर टू कंप्लेंट ऑफिशियल। दूसरा है आपका लेटर टू कंप्लेंट बिजनेस, आपने किसी कंपनी से किसी भी चीज़ से कोई सामान खरीदा है तो उसमें आप जो कंप्लेंट करते हैं उसको वो बिजनेस लेटर में आता है, ठीक है, उसको बोलते हैं लेटर टू कंप्लेंट। तो ये आपका टाइप्स ऑफ लेटर हो गया राइटिंग स्किल्स में, और उसको हम कंटिन्यू करते हैं आपका राइटिंग में और ग्रामर में। ग्रामर में आप क्या आएगा, टेंस आएंगे आपके, वो आपको बताइए प्रेजेंट, फ्यूचर और पास्ट। टेंस कितने टाइप्स के होते हैं सबको पता है, अगले क्लास में आपको बता दूंगा। मॉडल्स हैं आपके can, could, shall, should, will, would, must, might, need to, इस टाइप के आपके मॉडल्स होते हैं, आपको सेंटेंस में यूज करने होते हैं, ऑप्शन आपको मिलेंगे, वो आपको उसमें मॉडल्स यूज करने हैं। सब्जेक्टिव वर्ब, अब वर्ब यानी क्रिया आपको सेंटेंस में, टेंसेज में आपको सेंटेंस को आपको यूज करना है, बता दूंगा अगर नेक्स्ट वीडियो में आपकी डिमांड होगी तो। डिटरमाइनर्स, जो हम किसी वाक्य को जब पूर्ण करते हैं तो उसमें क्या निश्चित करते हैं, निर्धारित करते हैं हम, डिटरमाइनर्स आपको सेंटेंस में यूज करने होते हैं। रिपोर्टेड स्पीच सभी जानते हैं, डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट। नेक्स्ट आपका कमांड्स एंड रिक्वेस्ट, आदेश देना और रिक्वेस्ट करना, इस तरह के सेंटेंस आएंगे आपको बनाने के लिए, आपको देखना होगा कि आप किस तरह के सेंटेंस पूछा जाएगा आपको, ये टाइप ऑफ सेंटेंसेस। उसके बाद आपका स्टेटमेंट और क्वेश्चंस, यानी आपको कुछ तरह के सेंटेंस होंगे जो आपको बताने के इसमें क्वेश्चन, क्या आपको इसमें क्वेश्चन मार्क बनाइए या इसको इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाइए, इस तरह के आपको कुछ डिफरेंट टाइप सेंटेंस होंगे आपको ग्रामर में आते हैं। उसके बाद आपका सेक्शन ए हो गया और सेक्शन बी में आपका राइटिंग एंड ग्रामर्स हो गया। अब बच्चा सेक्शन सी लिटरेचर, लिटरेचर में आपका है, चलो करते हैं कंटिन्यू।
तो डियर स्टूडेंट्स, अब करते हैं हम इसको कंटिन्यू। आपका section C literature, section A section B आपका हो गया है। सेक्शन सी में आपका लिटरेचर इन साहित्यिक जो आपका पोर्शन है, टेक्स्ट बुक्स, जिसमें आपका प्रोज एंड पोइट्री, जिसे हम बोलते हैं गद्य और पद्य, जो आपकी कहानियाँ हैं वो और जो कविताएं हैं वो। अब उसमें आपके आते हैं लेसन के कौन कौन से लेसन आपके टर्म वन में कौन कौन से लेसन आपके टच होने हैं टर्म वन के लिए। पहला लेसन आपका ए लेटर टू गॉड, भगवान के लिए एक पत्र। नेल्सन मंडेला जो आपके दक्षिण अफ्रीका के हमारे कभी राष्ट्रपति रहे हैं, ये two stories about the flying, ये आपने लेसन पढ़ा होगा, कहानी आपको पता होगी। मैंने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ाया था इसलिए कहानी थोड़ा मैं पता नहीं है, लेकिन आप कहोगे तो मैं इनको थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। From the diary of Anne Frank, ये फ्रैंक कोई नाम है, इसकी कोई डायरी है जो उसमें सिक्रेसी है कुछ जो बताता होगा अपनी डायरी के बारे में। The hundred dresses part one, the hundred dresses part two, ये आपके सिक्स लेसन है from the book first flight. तो आपके दो बुक हैं, एक बुक है मुझे पता नहीं, from we are now we are talking about the books book first flight, जिसमें आपके छह लेसन हैं जो आपके टर्म वन में टच होने हैं, ठीक है। ये आपको ये सभी तैयार करने हैं छह के छह लेसन, जिसमें आपका ये सारे questions objective type MCQ based आएंगे। अब बात करते हैं आपके पोइट्री सेक्शन यानी कि पद्य की। पोएम आपकी चार आएंगी, डस्ट एंड स्नो, धूल और बर्फ, जिससे आपके कण होते हैं वैसे डस्ट धूल के कण और बर्फ के जो आपकी स्नोफॉल जैसा बोलते हैं। दूसरी पोएम है फायर एंड आइस, तीसरी पोएम है a tiger in the zoo, fourth है the ball poem, the ball poem, ठीक है। ये आपकी चार पोएम है और छह आपके लेसन है। ये आपको मैंने आप जितना आप सिलेबस में आपका आने वाला है, सेक्शन ए टेन मार्क्स जिसमें आपका आएगा रीडिंग स्किल्स, सेक्शन बी जिसमें आपका आएगा ग्रामर एंड राइटिंग स्किल्स, वो आपका टेन मार्क्स का। सेक्शन सी आपका आएगा लिटरेचर जिसमें आपकी बुक्स है फर्स्ट फ्लाइट, छः लेसन है आपका, ये आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा, ट्वेंटी मार्क्स, और आपकी पोएम होगी चार, ये वाली पोएम इसमें आपको सारा जो टर्म के लिए सारा आपको, आपको मैंने कवर कर दिया है, इसमें से आपको सारा ये तैयार करना है। अब मैं सोच रहा हूँ आपको, क्योंकि ये लेटर मेरा, ये जो लेसन है फर्स्ट फ्लाइट से लेटर टू गॉड, हमारे टाइम में बीस बाईस पच्चीस साल पहले हमने किया था, तो ये लेटर हमने पढ़ा हुआ है। इसमें एक करेक्टर है जो जिसकी फसल बर्बाद हो जाती है और वो जब फसल होती है सारे बर्बाद डिस्ट्रॉय हो जाती है बारिश में, तो वो एक भगवान को पत्र लिखता है जिसमें वो पूछता है कि भगवान मेरी ये फसल बर्बाद हो गई, कुछ उसमें साथ पैसे डालता है लेटर में वो। चलो मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा ना, दो या ढाई मिनट के लिए इसकी स्टोरी आपको बताता हूँ ताकि आपका इसका जो कॉन्सेप्ट है क्लियर हो जाए, आपका थीम का पता चल जाए। ओके, तो डियर स्टूडेंट हम बात कर रहे थे lesson a letter to God from the first flight. तो थोड़ा मैंने पढ़ाया आपके बारे में, बताया था। ये जो लेटर टू गॉड है ये एक कहानी है एक किसान की जिसका नाम होता है लेंचो, ठीक है। तो ये अपना एक अच्छा किसान होता है जिसकी फसल होती है बहुत अच्छी फसल अच्छी तरह होती है, तो लेकिन ओलावृष्टि यानी कि जो ओले पड़ते हैं उस ओले से इसकी सारी फसल बर्बाद हो जाती है। हालांकि जो जो मूल बेसिक जो उसकी नीड है वो सारी पूरी होती है, लेकिन पूरी तरह से उसकी इच्छाएँ पूरी नहीं होती हैं। तो इसलिए वो नाराज़ होकर भगवान को एक पत्र लिखता है। इसको विश्वास होता है कि भगवान उसकी पूरी मदद करेंगे और उसके मन में कहीं से श्रद्धा ऐसी होती है। तो पत्र लिखता है भगवान का नाम, भगवान मेरी फसल पूरी बर्बाद हो गई और आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मुझे सौ पैसे, हंड्रेड पैसेस का अरेंज करें, वो मुझे पास भेज दें। तो जब वो पत्र डाक में डालता है तो डाकिया उसका पत्र निकालता है और जब तो संबोधन करता है जिसको नाम को, वो भगवान के नाम को, तो देखता है उस पर हंस पड़ता है। लेकिन लास्ट में उसको तरस आता है, जो डाकिया होता है उसके पत्र को निकाल कर रखता है। कुछ टाइम बाद जाता है, बाद में पूछता है कि मेरे नाम कोई पत्र है, तो उसको पत्र निकाल करके उसको दे देता है कि लो तुम्हारा पत्र। तो पत्र खोलता है तो उसके अंदर उसको सत्तर पैसे मिलते हैं। तो वो भगवान पर नाराज़ होता है। उसके विश्वास था कि भगवान तुमने सिर्फ सत्तर पैसे भेजे हैं मेरे लिए और मैंने तो आपसे सौ पैसे मांगे थे। खैर वो तभी वहाँ पर अपना पेन निकालता है, कॉपी से एक पत्र और लिखता है, उस डाक में उसको दोबारा डाल देता है। उसमें ये लिखता है कि भगवान मुझे ज़रूरत थी सौ पैसे की, आपने सत्तर पैसे भेजे हैं, तो आपसे मैं इस बार बोलता हूँ कि आप ये मेल से ना भेजें पैसे, किसी और तरीके से भेजें, ताकि वो जो डाकिया होते हैं उनको शक करता है। जबकि वो सारी मदद डाकिया नहीं की थी, तो उस पर शक करता है कि आप डाकिया सारे पैसे निकाल लेते हो, आप इस तरह से ना पैसे भेजें, ऐसे भेजें ताकि वो मेरे किसी काम आ जाए। और वो किसान होने के बावजूद थोड़ा लिखना पड़ता भी जानता था। खैर चलो, मुझे याद था वो मैंने आपको बता दिया है थोड़ा लेटर गोड के बारे में। इसका क्वेश्चन आंसर आप कहोगे तो अभी टाइम है चार पाँच दिन का एग्जाम में आपके, तो मैं सोचता हूँ कि आपके कुछ जो छः लेसन है इनमें आपको आठ दस क्वेश्चन अगली वीडियो अगर आप कई मेरे कमेंट्स आएंगे तो अगली वीडियो में बनाऊंगा थोड़ा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के पर्पज से वो मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। ये प्रॉमिस है आपका। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you very much and have a nice day.
Check, check it out.